Hello friends, welcome back my YouTube channel cook with hub. आज हम लोग पालक का साग, चने का साग और सरसों का साग बनाने वाले हैं, जो कि हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ हमने 500 ग्राम चने का साग, 100 ग्राम पालक और 100 ग्राम सरसों के साग को अच्छी तरह से धुलकर साफ़ कर लिया है। हमारे यहाँ फैमिली मेम्बर की संख्या सेवन है। आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
यहाँ पर हमने आधा टीस्पून कस्तूरी लाल मिर्च, आठ लहसुन की कलियाँ बारीक कटी हुई, दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, आधा इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ, दो साबुत लाल मिर्च, चार बड़े चम्मच सरसों का ऑयल लिया है। यहाँ हम सारी सब्जियों को धोकर बारीक काट लेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। गैस को हाई फ्लेम करके एक लोहे की कढ़ाई चढ़ाएँ। लोहे की कढ़ाई चढ़ाने से आपको भरपूर मात्रा में आयरन की प्राप्ति होती है, इसलिए सभी साग सब्जियों को लोहे की ही कढ़ाई में बनाना चाहिए। अब हमारी कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें चार बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल डालेंगे। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म होता है, इसमें हम आधा टीस्पून जीरा डालेंगे, दो साबुत लाल मिर्च डालेंगे। अब हम इसमें बारीक कटी हुई लहसुन, बारीक कटी हुई मिर्च, बारीक कटी हुई अदरक का टुकड़ा डालेंगे। अब इन सभी को एक मिनट तक धीमी आंच पर भून लें। एक मिनट बाद हम इसमें आधा टीस्पून कस्तूरी लाल मिर्च, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर डालकर आधा मिनट और भुनेंगे। आधा मिनट बाद हम सारी कटी हुई हरी सब्जियों को इसमें डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें एक छोटा ग्लास पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद 10 मिनट के लिए ढक्कन लगा दें। 10 मिनट बाद एक बार सब्जियों को चला दें। अब आप देख सकते हैं कि हमारी सब्जियाँ 50 परसेंट तक पक चुकी हैं, पर इनको अभी और पकाना है। अब आप इसमें स्वाद अनुसार नमक डालकर 10 मिनट के लिए फिर से ढक्कन लगा दें। 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं कि हमारी सब्जियाँ पक चुकी हैं। अब इनको दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर और भून लें, जिससे पानी की थोड़ी बहुत भी नमी हो तो वो सूख जाए। दो मिनट बाद आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया सब्ज़ी हमारी बनकर रेडी हुई है। अब आप इन सब्ज़ी को खाकर आनंद लें। अगर चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.